subscribe करिए Mantu Online चैनल को mobile internet online technology video सबसे पहले पाने के लिए और दबाइए बेल आइकन को। हाय गाइस, कैसे हैं आप सब। आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक है कि नहीं, कैसे पता करें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। वीडियो शुरू करने से पहले मैं करूंगा आप लोगों से एक रिक्वेस्ट, अगर आप लोगों ने मेरे चैनल Mantu Online को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं आपको mobile internet online related video लाता हूं आपके लिए, बहुत ही हेल्पफुल वीडियो होती है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले हम आपको ले जाते हैं मोबाइल के क्रोम ब्राउज़र में। चलिए हम क्रोम ब्राउज़र खोल लेते हैं और यहाँ पर गूगल में टाइप करना है आधार कार्ड। यहाँ पर चलिए अभी देखिए आधार कार्ड मैंने टाइप किया हुआ है और यहाँ से हमें सबसे ऊपर वाले पे आ जाना है U D I government G O V dot in पर। चलिए अभी खुल रहा है। चलिए यहाँ पर देखिए खुल के आ गया। अब यहाँ पर हमें स्क्रॉल करके नीचे आना है। यहाँ पर देखिए फर्स्ट नंबर पर लिखा है verify it Aadhaar mobile Aadhaar number. यहाँ हमें क्लिक करना है वेरीफाई आधार नंबर पर। चलिए हम क्लिक कर लेते हैं। चलिए ये हमने क्लिक कर लिया। कुछ इस तरह का विंडो आता है। उसके बाद यहाँ पर हमें सिंपली आधार नंबर डाल लेना है। तो चलिए हम आधार नंबर डाल लेते हैं। सबसे पहले मैं अपना ट्राई कर लेता हूँ। चलिए मैं अपना आधार नंबर डाल लेता हूँ। एक सेकेंड आप वेट करिए, मैं डाल रहा हूँ आधार नंबर अपना। ये देखिए मैंने अपना आधार नंबर डाल लिया। अब यहाँ पर हमें सिंपली ये कैप्चर कोड डालना है। तो चलिए हम कैप्चर कोड भी डाल लेते हैं। देखिए कैप्चर कोड डाल रहा हूँ मैं। अभी देखिए मैंने कैप्चर कोड भी डाल लिया। अब यहाँ हमें प्रोसीड टू वेरीफाई पे क्लिक करना है। चलिए ये मैं कर दिया प्रोसीड टू वेरीफाई पे क्लिक। अब यहाँ पर देखिए ये मेरी डिटेल आ गई है। यहाँ पर आधार वेरिफिकेशन कंप्लीट हो गया। यहाँ पर मेरा आधार नंबर है। यहाँ पर एज, ये एक मैक्सिमम एज बताता है कि जो जिसका हमने आधार कार्ड चेक किया है वो बंदा तीस या बीस और तीस के बीच में उसकी एज होगी। और यहाँ पर उसका जेंडर आ गया है और स्टेट आ गया है दिल्ली का। और यहाँ पर उसका मोबाइल नंबर आ गया है। मोबाइल नंबर के लास्ट के थ्री डिजिट है। तो आप यहाँ से ये पता कर सकते हैं कि आपका मोबाइल नंबर लिंक है। तो यहाँ पर मेरा मोबाइल नंबर लिंक है तो यहाँ पर दिखा रहा है कि मोबाइल नंबर का ऑप्शन यहाँ पर दिखा रहा है। अगर मेरा मोबाइल नंबर लिंक नहीं होता तो यहाँ पर ऑप्शन नहीं आता। चलिए हम एग्जांपल के एक और आधार कार्ड चेक कर लेते हैं।
उसमें देख लेते हैं कि उनके में मोबाइल नंबर लिंक है कि नहीं। तो चलिए हम यहाँ पर फिर से क्लिक करते हैं किसी दूसरे आधार कार्ड के लिए। तो यहाँ पर वेरीफाई ऑन the Aadhaar card पे क्लिक किया हमने, यहाँ पर फिर से सेम प्रोसेस है। चलिए यहाँ पर हम डाल लेते हैं दूसरा आधार कार्ड नंबर। चलिए हम डाल रहे हैं, चलिए हम ये डाल देते हैं आधार नंबर, उसके बाद हम आपको बताते हैं। देखिए हमने आधार नंबर डाल लिया, फिर से हमें कैप्चर कोड डालना है। ये कैप्चर कोड डाल लेते हैं हम। चलिए यहाँ से हम फिर से प्रोसीड टू वेरीफाई पे क्लिक कर देते हैं। चलिए जैसे हमने प्रोसीड टू वेरीफाई पे क्लिक किया, यहाँ पर देखिए उस पर्सन की डिटेल आ गई। अब यहाँ पर हमें दिखा रहा है उनका आधार नंबर और यहाँ पर एज दिखा रहा है। तो इनका एज पचास और साठ के बीच में है, ये उनका दिखा रहा है। यहाँ पर उनका जनरल दिखा रहा है, मेल और फीमेल, और यहाँ पर स्टेट दिखा रहा है कि बिहार स्टेट से ये है जिनका ये आधार कार्ड है। तो अब यहाँ पर देखिए इनका मोबाइल नंबर के आगे कुछ नहीं आ रहा, तो मतलब इससे ये पता चल रहा है कि इसमें मोबाइल नंबर लिंक है कि नहीं। अब ये देखिए यहाँ पर नहीं दिख रहा है आप लोगों को। तो अब इससे बड़ी आसानी से आप ऐसे पता कर सकते हैं कि आपके आधार से मोबाइल नंबर लिंक है कि नहीं है। अगर लिंक नहीं है तो कैसे लिंक कराया जाए, इसके लिए मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगा, तो आप वीडियो को देखते रहिए हमारे चैनल पे। और अगर हमारा ये वीडियो पसंद आ रहा है तो please like, comment, share, subscribe ज़रूर करें Mantu Online चैनल को। और मैं आपके लिए ऐसी हेल्पफुल वीडियो लाता रहूँगा, मोबाइल इंटरनेट टेक्नोलॉजी के वीडियो रिलेटेड सारी वीडियो आपके लिए लाता रहूँगा। धन्यवाद। वंदे मातरम।